Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 9 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन बने हैं? ऑप्शंस हैं राजीव महर्षि, मनोज सिन्हा, आर के माथुर या गिरीश चंद्र मुर्मू। तो गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बन गए हैं। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी सही है, ये राजीव महर्षि की जगह लेंगे। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की बात करें तो इसे शॉर्ट में कैग कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है comptroller and auditor general of India. इसकी स्थापना अठारह सौ अट्ठावन में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। गिरीश चंद्र मुर्मू इससे पहले जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे, अब जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन में प्रथम स्थान जीता है? ऑप्शंस हैं डायट, आईआईटी कानपुर, डीआरडीओ या इसरो। तो डायट ने स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन में प्रथम स्थान जीता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए डायट सही है। डायट का full form defence institute of advance technology है। ये पुणे में स्थित है। इसकी स्थापना 1956 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मणिपुर के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं विकास कुमार, राजेश कुमार, संदीप राय या विनय अरोड़ा। तो राजेश कुमार को मणिपुर के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी राजेश कुमार सही है। मणिपुर की बात करें तो मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह हैं और गवर्नर नजमा हेपतुल्ला हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? ऑप्शंस हैं सुरेश रैना, हरमनप्रीत कौर, ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर, इन दोनों को ही डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों सही है। डब्ल्यू टी एफ एक win trade fantasy gaming programme है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश की पहली किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन को किस रेलवे स्टेशन से रवाना किया गया है? ऑप्शंस हैं लखनऊ, देवलाली, आसनसोल या पटना। तो किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन को महाराष्ट्र के नासिक के स्टेशन देवलाली से शुरू किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी देवलाली सही है। ये देवलाली से बिहार के दानापुरा के रेलवे स्टेशन के बीच में चलाया गया है। इस पार्सल ट्रेन के द्वारा सब्जियों और फलों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शर्ली एन ग्रोव का निधन हो गया है, ये क्या थी? ऑप्शंस हैं एक्ट्रेस, नॉवलिस्ट, सिंगर या स्पोर्ट्स पर्सन।
तो ये एक नॉवलिस्ट थी, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी नॉवलिस्ट सही है। इनका निधन इक्यानवे साल की उम्र में हुआ। इन्हें 1965 में पुलित्जर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इनकी रचना थी the keepers of house. Next question है, किस आईआईटी के शोधकर्ताओं को गांधीवादी युवा तकनीकी नवाचार पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी मद्रास या आईआईटी दिल्ली। तो आईआईटी खड़गपुर को गांधीवादी युवा तकनीकी नवाचार पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी आईआईटी खड़गपुर सही है। ये पुरस्कार इन्हें गीले कपड़ों को धूप में सुखाते समय बिजली पैदा करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक परिवार पहचान पत्र पीपीपी शुरू किया है? ऑप्शंस हैं हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या बिहार। तो हरियाणा सरकार ने हर परिवार के लिए एक परिवार पहचान पत्र वितरण शुरू किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए हरियाणा सही है। इस पहचान पत्र की मदद से परिवारों को सरकारी योजनाओं की पूरी जानकारी मिलेगी। इसमें सभी नागरिकों को आठ अंकों का एक पहचान नंबर दिया जाएगा। इसी पहचान पत्र द्वारा सभी योजनाओं का लाभ भी मिलेगा। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के सीएम इस वक्त मनोहर लाल खट्टर हैं और गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे यूपीएससी का नया अध्यक्ष बनाया गया है? ऑप्शंस हैं जगदीप राय, प्रदीप जोशी, आर के शर्मा या राजेंद्र अग्रवाल। तो प्रदीप जोशी को यूपीएससी का नया अध्यक्ष बनाया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी प्रदीप जोशी सही है। प्रदीप जोशी छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग दोनों के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। ये अरविंद सक्सेना की जगह लेंगे। यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी की स्थापना 1 अक्टूबर 1956 को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं चार अगस्त, पाँच अगस्त, छः अगस्त या सात अगस्त। तो हर वर्ष सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सात अगस्त सही है। ये दिवस बुनकरों को सम्मानित करने के लिए और हथकरघा उद्योग उद्योग को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.